कि नमस्ते दोस्तों आप सभी का इस चैनल पर पहुत बहUत सवागत है आज की इस वीडियो में एक ऐसे दुर्ग मंदिर के बारे में चानकारी देंगे जहां पर बहुत सारे रोगियों का कल्यान हो चुका है बहुत सारे रोगियों का आने वाले टाइब में कल्यान जरूर होगा तो वीडियो में काफी इंफरमेटिव होने वाली है तो इसलिए वीडियो में अंतर जरूर परें आप लोग उसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा ले और कॉमेंट में जैमाता दी जरूर लिखें तो चलिए वीडियो में आगे पड़ते हैं तो यह दुर्गा मंदिर दुमर्शन बंगरा काली अस्थान से ठीक पूड़ा में यह मंदिर इस्तित है जो कि पस्वडिया माई के नाम से प्रसीद है इस मंदिर की अस्थापना लगभग 2014 आपिक 15 में हुआ था मंदिर पर राजकिसर भघगर जी देखते हैं जो कि 10-15 सालों से यहां पर देखते हैं लेकिन यहां पर अभी देखाना बंध हो गया है कुछ कारणों से यहां पर देखना बंध हो गया है लेकिन जब देखना सुरूर होगा तो उसके लिए मैं आप लोगों जरूर बताऊंगा तो बात करते हैं इस मंदिर के बारे में कि यहाँ पर कैसे रोग्यों का कल्यान होता है तो बात यह है कि भगजी के उपर दुर्गा माता का आसन है वो ही जब उनके उपर आते हैं तो जो भी उनके सामने भक्त होते हैं उनकी जो भी कठिनाई जो भी उनका तकलीप होता है तो उनका निवारन हो जाता है ऐसा माना जाता है और इसी करण से बहुत सारे रोग्यों का बहुत सारे लोगों का कल्यान हो चुका है अगर आभी चाहें तो दिखा सकते हैं लेकिन अभी नहीं आना है क्योंकि अभी देखना बंद हो गया है लेकिन जब देखना शुरू होगा तो उसके लिए मैं आप लोगों को चरूर इस चैनल पर बता दूँगा तो अगर इस मंदिर के बारे में बात करें कि अम मंदिर पर कब देखा जाता है तो इस मंदिर पर स्थोंबार को और सुक्रबार को देखा जाता है और उसके लिए आप लोग को नंबर भी लगाना होता है क्योंकि नंबर नहीं लगाएगा तो फिर देखा नहीं जायागा लेकिन अभी देखना बंद हो गया है जब देखना सुरू होगा तो आपको जरूर हम बताएंगे टो गाईज वीडियो में इतना ही आप लोगको बताना था इतना ही इंफिर्मिशन अप लोगको देना था तो उमीद करते हैं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक कर की और इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और कॉमेंट में जह मातादी चरूर लिखती चीए चलिए मिल